मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि 8 मार्च 2021 का दिन कन्या राशि वालों के लिए कैसा बीतेगा। आने वाले समय में कन्या राशि वालों के जीवन में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक है, तो आप उसे भी देखें।
मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके व्यापार, आपके व्यवसाय की बात करें तो आने वाले समय में आपका व्यापार, आपका व्यवसाय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा बेहतर न ज़्यादा खराब। दोस्तों, आने वाले समय से पहले यदि आपके कामकाज में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या था तो आने वाले समय में उस परेशानी को, उस समस्या को आपको ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि अगर आप ऐसा करते हैं तो आने वाले समय में आपके व्यापार के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका आपको अवश्य मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके दाम्पत्य जीवन की बात करें तो दाम्पत्य जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। आने वाले समय में आपके जीवन साथी का साथ, आपके जीवन साथी का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। आने वाले समय में यदि आपके जीवन में कहीं कोई परेशानी, कहीं कोई समस्या होता है तो उस परेशानी में सबसे पहले आपके जीवन साथी का सपोर्ट आपको मिलेगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक सामाजिक कार्य करता है तो आने वाले समय में अपने सामाजिक जीवन के मामलों में आपको सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि आने वाले समय में ऐसी संभावना है कि आपके समाज के लोगों के द्वारा आपके सामाजिक जीवन में आपको परेशान किया जाएगा। तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में आपके लिए अनोखा टोटका, भाग्यशाली रंग एवं भाग्यशाली अंक क्या है।
मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए एक मंत्र है, उस मंत्र का जप आपको करना चाहिए। वो मंत्र है ओम सूर्य नारायणाय नमो नमः। ओम सूर्य नारायणाय नमो नमः। इस मंत्र का जप यदि आप करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आपके लिए भाग्यशाली रंग है लाल और मैरून। आपके लिए भाग्यशाली अंक है नौ यानी कि नाइन। तो यही था आपके आने वाले समय का राशिफल। तो आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दें। इस वीडियो के नीचे जय शनिदेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दें। धन्यवाद।